Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से निकली internship के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ये गवर्नमेंट internship है तो freshers ऑल इंडिया से इसमें एलिजिबल है। और internship जो है आपकी वाटरवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से है, जो आता है आपका ministry of port shipping and waterways, government of India के अंदर आता है डिपार्टमेंट। आपका कौन सा डिपार्टमेंट क्या है? डिपार्टमेंट आपका inland waterways authority of India. ये internship एक रिसर्च internship है जिसकी मिनिमम ड्यूरेशन वन मंथ है और मैक्सिमम ड्यूरेशन आपकी थ्री मंथ है। इसमें आपको stipend दिया जाएगा मंथली, साथ में आपको इसमें ट्रैवलिंग अलाउंसेज भी मिलेंगे। तो क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से आप काम करोगे तो काफ़ी कुछ चीज़ें आपको इसमें सीखने को मिलने वाली है इस internship के अंदर। तो बात करते हैं internship की क्या क्या क्वालिफिकेशन है, कितनी सीट्स हैं आप सभी के लिए। और ये जो internship है ये आपकी internship ऑनलाइन नहीं होगी, ये internship आपकी ऑफलाइन होगी, क्योंकि ऑफलाइन internship में ही आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है, क्योंकि आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर काम करने वाले हो इसमें। तो यहाँ पे लिखा है A W A I offers opportunity to student and undertake the internship. Headquarters जो है इसका नोएडा उत्तर प्रदेश में है और इसके काफ़ी वेरियस रीजनल ऑफिसेज है जहाँ पर आपको internship करने का मौका मिलेगा, जो पूरे पैन इंडिया में फैले हुए हैं, ठीक है। तो इसके कौन कौन से टॉपिक है रिसर्च के, वहाँ पर हम बात करेंगे अभी। तो उससे पहले हम बात करते हैं एक बार कि क्या क्या ये internship में क्वालिफिकेशन उन्होंने मांगी हुई है आपसे और क्या ये चीज़ आपको इसमें सिखाने वाले हैं, ठीक है। तो the internship provides excellent opportunity, ये सब आप पढ़ लेना, इसमें क्या क्या चीज़ लिखी हुई है। माइक्रो एंड मैक्रो लेवल पर internship क्या क्या चीज़ आपको सिखाएगी। Internship का पर्पस क्या है? पर्पस है कि टू प्रोवाइड जो बच्चे सेलेक्ट होंगे उनको शॉर्ट टर्म एक्सपोजर देना कि डिफरेंट वर्टिकल डिवीजन में गवर्नमेंट कैसे काम करती है, कैसे डिपार्टमेंट काम करता है। तो ये चीज़ आपको इसमें सिखाई जाएगी। और बेनिफिट्स क्या मिलेंगे आपको, देखो इसमें बेनिफिट्स क्या हैं। तो the intern shall have the opportunity to know about क्या कैसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट काम करता है, कैसे इनलैंड वाटरवेज सेक्टर काम करता है, क्या वो इश्यूज फेस करता है, कैसे वो कंट्रीब्यूशन करता है टुवर्ड्स इनपुट्स में, analysis, report writing, proposal preparation. और यहाँ पर आप फिर काम करके उसके बाद आप काफ़ी चीज़ें सीख पाओगे आगे भी, क्योंकि इसमें आपको internship सर्टिफिकेट भी साथ में मिलेगा। अब रिक्वायरमेंट क्या है, बात करें अगर हम एलिजिबिलिटी की, तो कैंडिडेट परसुइंग या फिर कंप्लीट ग्रेजुएशन अपना कर चुके हैं या फिर किसी भी स्ट्रीम में, ठीक है, या फिर अपना मास्टर्स यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन कर चुके हैं, या फिर रिसर्च स्कॉलर यानी कि पीएचडी अभी कर रहे हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो एक चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि जो बच्चे पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं, they should have obtained at least 75% marks in twelfth examination. अगर आप अपना ग्रेजुएशन अभी कर रहे हो ग्रेजुएशन, तो आपके ट्वेल्थ में 75% मिनिमम होना मैंडेटरी है। और अगर आप अपना पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो तो आपके ग्रेजुएशन में 60% मार्क्स होना मैंडेटरी है। और अगर आप रिसर्च स्कॉलर हो यानी कि आप ये पीएचडी कर रहे हो आप, तो आपके 60% मार्क्स होना पोस्ट ग्रेजुएशन में मैंडेटरी है। तो ये चीज़ आपके पास पता होनी चाहिए, ठीक है। और जिन जो परसुइंग है वो अप्लाई करना, क्योंकि जो कंप्लीट है उन्हें एनओसी लगानी पड़ेगी, तो एनओसी वो अगर ले सकते हैं कॉलेज से तो ले लेना, अगर कॉलेज दे दे, क्योंकि परसुइंग वालों को मिल जाती है, लेकिन जिनका कंप्लीट हो गया उन्हें एनओसी मिलती नहीं है। तो ड्यूरेशन क्या है internship का, वन मंथ और मैक्सिमम थ्री मंथ ड्यूरेशन है। जो एक्सीडिंग सिक्स मंथ तक हो सकता है अगर आप, आप काम अच्छा अपना करते हो, ठीक है। और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको इश्यूड होगा मिनिस्ट्री ऑफ वाटर की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हो एनेक्सर बी में इसके बारे में लिखा हुआ है कि किस टाइप का सर्टिफिकेट होगा। साथ में आपको लॉजिस्टिक सपोर्ट मिलेगा। देखो क्या चीज़ है यहाँ पर, interns will be required to have their own laptop. आपके पास अपना लैपटॉप होना चाहिए इस internship को करने के लिए। और साथ में वर्किंग स्पेस और नेट वगैरह आपको दिया जाएगा ए डब्ल्यू ए आई की तरफ से। लेकिन इसमें एक चीज़ है कि आपको ट्रैवलिंग अलाउंसेस तो मिलेगा, लेकिन आपको एकोमोडेशन नहीं मिलेगा इसमें। ये आपको अपने खुद के एक्सपेंसेस से वहाँ पर रहना पड़ेगा, ये बात लिखी है साफ साफ। अगर आप ग्रेजुएशन, अगर आप ग्रेजुएट हो तो आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ STIPEND मिलेगा मंथली। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट या फिर रिसर्च स्कॉलर हो तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड मंथली दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन बात वही है, अगर आप एकोमोडेशन आपको नहीं मिलेगा और अगर आप जो इसकी रीजनल सेंटर्स हैं दूर दूर होंगे, अभी देखते हैं कहाँ कहाँ पर है, वहाँ पर अगर आप काम करोगे तो आप, आपको अपने खुद के एक्सपेंस से जाना पड़ेगा। तो अगर आप रिसर्च में जाना चाहते हो, आप देखना चाहते हो कि internship गवर्नमेंट की कैसे होती है, तो आप इसे डेफिनेटली करो। लेकिन अगर आप एक्सपेंसेस नहीं निकाल सकते तो आपको सोचना पड़ेगा इस internship को करने के बारे में, ठीक है। अब अप्लाई करने की प्रोसीजर क्या है, देखो कैसा है। Interested candidate eligible student are to send their application. Application form दिखाऊंगा अभी मैं आपको, आपको वो फिल करना है, साथ में अपना सीवी अटैच करना है यहाँ पर आपको, और आपको भेज देना है इसे to secretary inland waterways authority of India eight one three sector one Noida two zero one three zero one पर। बाकी ये ऑफलाइन भेजना है। अब यहाँ पे लिखा है मैं अप्लाई ऑनलाइन, तो ऑनलाइन लिखा हुआ है पर वेबसाइट में अप्लाई ऑनलाइन करने का कोई भी लिंक नहीं दिया गया है, तो आप ऑफलाइन ही इसे सेंड कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है। और कौन कौन से डिवीज़न में आपको अलोकेट किया जाएगा मैं बताया तो आपको कहाँ कहाँ आपको भेजेंगे। अगर और साथ में देखो एक चीज़ और है, at a time of joining on selection application required to procedure letter of the head department, तो आपको एनओसी भी साथ में भेजनी होगी। आपको application form, CV plus NOC, ये तीनों चीज़ आप एक साथ अपने भेजेंगे ईमेल एड्रेस पर, तभी आप internship में जा सकते हो। अब क्या प्रोसीजर internship का, कैसे चीज़ होंगी, आपकी स्क्रूटनी होगी, हेड ऑफिस में आप फॉर्म भेजोगे, उसके बाद आपकी स्क्रूटनी की जाएगी, उसके बाद आपका जो है वो सिलेक्शन इसमें होगा। अगर आप अंडर ग्रेजुएट हो तो अंडर ग्रेजुएट के लिए टेन सीट्स यहाँ पर रखी गई हैं internship की। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट या फिर रिसर्च स्कॉलर तो आपके लिए फिफ्टीन सीट्स हैं। कंबाइन करूँ तो ट्वेंटी फाइव सीट्स इस बार निकाली गई हैं इंटर्न्स की, ठीक है। अब पोस्टिंग देखो कहाँ कहाँ है, हेड ऑफिस में पोस्टिंग होगी आपकी, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएट के लिए आठ पोस्ट हैं और अंडर ग्रेजुएट के लिए चार पोस्ट हैं। कोलकाता रीजनल ऑफिस में तीन, दो, कोची में है, पटना, गुवाहाटी, गोवा सब ऑफिस और विजयवाड़ा। तो आपके जो मास्टर्स के लिए हैं, जो पीजी वाले हैं, उनके लिए हेड ऑफिस यहाँ पर लिखी है, उनके लिए पंद्रह सीट्स हैं, और जो अंडर ग्रेजुएट हैं उनके लिए टेन सीट्स हैं और रीजनल बटे हुए हैं आपके, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ अगर आप इन जगह पर जाके अपना एक्सपेंसेस निकाल सकते हो एकोमोडेशन का, तभी आप internship ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि आपको एकोमोडेशन नहीं मिलेगा यहाँ पर, वो खुद के खर्चे से आपको रहना पड़ेगा।
और internship नाइदर जॉब आपको ये काम का है नहीं, क्योंकि आपको पता है कि internship जॉब के लिए एक्सपीरियंस आपको नहीं देती। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपको भरना है और आपको भेजना है, दिसंबर तक आप भेज दो, क्योंकि internship रोलिंग बेसिस पर है, तो आप जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप भेज सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा है किस प्रोजेक्ट एरिया में आप काम करना चाहोगे, तो प्रेफरेंस वन, प्रेफरेंस टू, प्रेफरेंस थ्री। अगर आप ऊपर जाओगे यहाँ पर पीडीएफ में, तो यहाँ पर आपके प्रोजेक्ट एरियाज लिखे होंगे कि कौन कौन से प्रोजेक्ट एरियाज आपको मिलेंगे काम करने को, जो आपके काम के हैं वो आप यहाँ पर भर सकते हो, ठीक है। तो A W I provides an opportunity for internship program to college and university student the specific area to work the intern on the basis of application and selection followed by the particular field could दो तो जिस फील्ड में आपको internship करनी है, कौन कौन से फील्ड हैं, marine engineering, hydrography, fairway development, river information system, traffic and cargo handling, terminal planning and over operation, vessels operation, navigation and vessel traffic management system, river cruise and related affairs, Indo Bangladesh protocol route, capacity building finance, administration information technology, ये सारे आपके जो है लीगल, एचआर और ट्रांसपोर्ट, ठीक है। तो एचआर में साइकोलॉजी वगैरह वाले भी जा सकते हैं और साथ में वो इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट में भी अप्लाई कर सकते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी आप जा सकते हो, ठीक है। तो ये internship की डिटेल मैंने आपको कंप्लीट दे दी है, फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप बस कमेंट में पूछ लीजिएगा। बाकी वीडियो को लाइक कर दो, इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो, तब तक थैंक यू।